Welcome to CA Wisdom channel. So हम लोग आज पढ़ेंगे chapter number 1, that is nature, objective and scope of audit. Okay, nature पढ़ेंगे, ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे एंड स्कोप क्या क्या है Audit का। ओके, सबसे पहला ये सब पढ़ने से पहले हमें मीनिंग पता होना चाहिए Audit का मतलब क्या है। Okay, so audit is an independent examination of financial information of any entity, okay, conducted with a view to expressing an opinion thereon. इसका मतलब क्या है? Audit एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है, मींस द कंपनी जिसका Audit हो रहा है एंड the auditor वो रिलेटेड होना नहीं चाहिए, वो लोग दोनों एक दूसरे को जानना नहीं चाहिए। Okay, it's an independent examination of of क्या, किसका एग्जामिनेशन किसका करते, कंपनी का नहीं, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, balance sheet, P N L, notes to account, ये सब का। ओके, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का एग्जामिनेशन करते कि वो प्रॉपरली बना है कि नहीं, वो ट्रू एंड फेयर व्यू दिखा रहा है कि नहीं। ओके, बस उसको ओपिनियन में ये ऑडिटर बता देते हैं। ओके, एंड कोई भी एंटिटी का Audit कर सकते हैं, प्रॉफिट कमाता है या नहीं कमाता है, सेक्शन 8 कंपनी है या नहीं, उस साइज में बड़ा कंपनी है, छोटा कंपनी है, लीगल स्टेटस लीगल है या इलीगल है, कोई भी कंपनी हो Audit कर सकता है। Okay, that was the meaning of audit. Okay, now audit करते वक्त एंट्रीज, बुक में एंट्रीज क्या क्या है, ओके, सफिशिएंट एंड वो एंट्रीज का सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस है कि नहीं, क्या कुछ ऐसा एंट्रीज जो छूट गया है, ओके, या फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन क्लियर और अनएम्बिगुअस है कि नहीं, प्रॉपरली क्लासिफाइड है कि नहीं हर एक लेजर सब, हर एक एंट्री सब, एंड वो पूरा overall true and fair picture दिखा रहा है कि नहीं, ये Audit में हमें देखना पड़ता है। Okay, now objectives of audit. Okay, audit करते वक्त ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है। Okay, as per S A two hundred, S A two hundred क्या बोलते हैं, overall objectives of the independent auditor. Okay, उसमें बताया गया है कि ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है। ओके, तो चार ऑब्जेक्टिव्स, बेसिकली दो ऑब्जेक्टिव्स है बट उसको चार में डिवाइड करके बोला गया है। है first one, to obtain reasonable assurance, at least reasonable assurance मिलना चाहिए। Okay, second, to report on the financial statement. Okay, financial statement में रिपोर्ट करना कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसा है, ओके, प्रॉपरली है कि free, true and fair view दिखा रहा है कि नहीं वो। Third, to ensure the financial statement as a whole are free from material misstatement. Material misstatement means fraud या एरर, या फ्रॉड या एरर नहीं है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में वो। And last one is to communicate as required by the S A. S A means standards on auditing. Okay, as per S A सब फुलफिल किया है कि नहीं वो भी चेक करने का। Okay, now third one, scope of audit. Okay, audit का क्या क्या स्कोप है। Okay, so area of the scope. Okay, so let's see.
Scope of audit. To form an opinion, the auditor should be satisfied that the accounting information is reliable and sufficient, okay, as the basis for the preparation of the financial statement. Okay, एक ओपिनियन बनाने का जो जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जैसे जैसे बना गया है, जो भी इंफॉर्मेशन बताया गया है वो रिलायबल और सफिशिएंट है कि नहीं, वो that is one. Second, all aspects of the enterprise to be covered in audit. Okay, जो जो एंटरप्राइज का जो जो एस्पेक्ट्स होगा वो सब सारा कवर्ड होना चाहिए Audit करते वक्त। Okay, that is second. Third, in forming his opinion the auditor should also decide whether the relevant information is properly disclosed in the financial statement. Financial statement में जो जो रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है वो सब प्रॉपरली डिस्क्लोज किया है कि नहीं वो भी चेक करने का। Okay, the auditor is not expected to perform duties which which lies outside the scope of his competence. Okay, auditor auditor कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है Audit Audit करते वक्त जो आउट ऑफ स्कोप काम है वो करे नहीं, कभी ऑडिटर को करना नहीं चाहिए, आउट ऑफ स्कोप जो भी काम होगा वो नहीं करना चाहिए। Okay, and the last one, constraints on the scope of the audit that impair the auditor's ability to express an unqualified opinion should be set out in his report. इसका मतलब क्या है, स्कोप ऑफ Audit में कॉन्स्ट्रेंट्स लाया गया, रेस्ट्रिक्शंस लाया गया, तो उसके ऊपर एक ऑडिटर को रिपोर्ट बनाकर एक्सप्रेस करना चाहिए। Okay, that was the scope of audit. Okay, now aspects to be covered in audit. Okay, क्या क्या Audit में कवर होना चाहिए। Okay, let's see. Okay, so an examination of the system of accounting and internal control. Okay, कभी भी Audit करते वक्त एग्जामिन करना चाहिए क्या अकाउंटिंग प्रॉपरली किया है या इंटरनल कंट्रोल प्रॉपर है कि नहीं। Okay, second, verification of the authenticity and validity of transaction. जो जो ट्रांजैक्शन किया है उसको वेरीफाई करना चाहिए प्रॉपरली, उसको ऑथेंटिकेट करना चाहिए। Okay, third, comparison of the items of financial statement with the underlying record. Okay, जो जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर आइटम्स दिख रहे लायबिलिटीज या असेट, उसका अंडरलाइंग रिकॉर्ड है कि नहीं उसको कंपेयर करके मैच करना चाहिए। ठीक है, fourth, verification of the title, existence and value of the asset. Okay, जो जो बैलेंस शीट में असेट दिख रहा है उसका टाइटल, टाइटल मीन्स ओनरशिप और पोजीशन दोनों है कि नहीं। फिर लाइबिलिटीज में जो जो दिख रहा है उसका ऑब्लिगेशन है कि नहीं, हम लोग एक्चुअल में पे करना है कि नहीं। Okay, that is verification of the liabilities. Okay, second last, checking the result shown by the profit and loss, and the last one is reporting to the appropriate person or body. Okay, report करवा देना। Okay, क्या क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट में है कि नहीं। Okay, Now assertion about account balances at the period end. Okay, period end के, period end means balance sheet. Okay, balance sheet के टाइम क्या क्या होता है, असेट्स लायबिलिटी होता है। तो एग्जिस्टेंस, ओके, असर्शंस में चार असर्शंस आते हैं, existence, rights and obligation, completeness, valuation and allocation. So one by one देखेंगे। एग्जिस्टेंस में एक्चुअली में, एक्चुअल में एसेट्स और लायबिलिटी एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं। Okay, second rights and obligation, जो असेट है वो उसके ऊपर हमारा राइट होना चाहिए, अपना ओनरशिप होना चाहिए। ओके, एंड ऑब्लिगेशन, जो लायबिलिटी है उसको एक्चुअली में हमारा ऑब्लिगेशन होना चाहिए। थर्ड कंप्लीटनेस, सारा असेट सारा लायबिलिटीज कंप्लीटली रिकॉर्ड किया होना चाहिए। And the last one is valuation and allocation, properly value किया है कि नहीं वो सर्टेन वो पर्टिकुलर असेट और लायबिलिटी। ओके, ये सब चेक करना पड़ता है। ओके, टाइप्स ऑफ Audit, दो तरीके के Audit होते हैं, audit required under law and voluntary category. Okay, so audit required under law, so audit जो कंपलसरी मैंडेटरी है, कंपनीज एक्ट में बताया गया या बैंकिंग एक्ट में बताया गया, सो उधर Audit कंपलसरी है, उधर Audit करना पड़ता है। ओके, वॉलंटरी कैटेगरी मीन्स बहुत सारे कंपनी को बस पता चलना है कि कहाँ वेस्टेजेस हो रहा है, कहाँ लॉस हो रहा है उनका, वो कंपनी का रिसोर्सेस, ओके, या कहाँ इंटरनल कंट्रोल प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा, या कहाँ फॉल्ट हो रहा है, तो वो सब जानने के लिए कभी-कभी वॉलंटरी Audit भी किया जाता है। Okay, by some companies. Okay, now going to another concept. Okay, so advantages of audit of financial statement, हमें Audit करके क्या मिलता है, ओके, क्या एडवांटेज है, ओके, वो देखते हैं। Okay, the first one is safeguards the interest of person not associated with the management. Okay, management को तो मालूम होगा कि कंपनी कैसा चल रहा है क्योंकि वही कंपनी चला रहे हैं, but those who are not associated with the management, others, okay, तो उनको सेव कर, उनका इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करने के लिए Audit एक अच्छा चीज़ है। Second, acts as a moral check on the employees. Okay, तो ज-, जैसे Audit करेगा तो पता चल जाएगा एम्प्लॉयज़ कैसे काम कर रहे हैं, so it will act like a moral check on the employees. Third, helpful in settling liability for taxes. बहुत सारे कंपनियों को मालूम नहीं होता कि कितना टैक्स पे करना होता है, ओके, कितना टैक्स बचा है उनको पे करना। ओके, सो, While doing the audit auditor बता देंगे कि उनको कितना टैक्स पे करना है and they can settle their liability for the taxes. Okay, likewise fourth point, useful for settling trade dispute. Okay, and fifth point, help in the detection of wastages and losses. Audit करते वक्त हमें पता चल जाता है कि कहाँ वेस्टेज हो रहा है रिसोर्सेस का या कहाँ लॉसेस हो रहा है। Okay, and last one is government may require audited and certified statement. कभी कभी गवर्नमेंट मांग सकती है audited statement. Okay, going to next concept, that is inherent limitations of audit. Okay, inherent limitations of audit. Okay, so as per SA 200, SA 200 क्या बोलते हैं? Overall objectives of the independent auditor and the conduct of the audit of an audit in accordance with standards on auditing. इसमें क्या बोलते हैं कि the auditor is not expected, not expected and cannot reduce audit risk to zero. कभी भी audit risk zero नहीं हो सकता। And cannot therefore obtain absolute assurance that the financial statements are free from material misstatement due to fraud or error. इसका मतलब क्या है? Audit रिस्क कभी जीरो नहीं हो सकता, इसका मतलब कभी भी एब्सोल्यूट अश्योरेंस नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि बहुत सारा इनहेरेंट लिमिटेशंस है। सो लेट्स सी किन किन तरह के इनहेरेंट लिमिटेशंस होता है। Okay, while doing audit. Okay, so the first one is the nature of financial reporting. Financial reporting कौन बनाता है? एक ग्रेजुएट स्टूडेंट, बीकॉम स्टूडेंट, बैफ स्टूडेंट। ओके, कहाँ बनता है? एसएपी में या टैली में, सब यहाँ फाइनेंशियल रिपोर्ट्स बनता बन जाता है। ओके, बनते हैं। सो बाय nature इटसेल्फ, क्योंकि ये एक ह्यूमन बिहेवियर बनाता है, so humans are always tends to do errors. Okay, so by nature itself financial reporting becomes an inherent limitation. Likewise the nature of audit procedure. Audit procedure करते वक्त मैनेजमेंट कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं दे, कभी-कभी नहीं देता है, इंटेंशनली और मे बी अनइंटेंशनली। ओके, कभी-कभी फ्रॉड, कंपनी में फ्रॉड होता है रहता है, कभी-कभी ऑर्गेनाइज फ्रॉड होता है, like collusion. Okay, collusion means an organise fraud. Okay, so वो सब हमें पता नहीं चल पाएगा। Okay, which leads to inherent limitation. Okay, likewise timeliness, जो एविडेंस जो पास्ट में था, जो एविडेंस पास्ट में है, जो प्रूफ बन, बना था, वो अभी इस वक्त वो एविडेंस का शायद उतना वैल्यू नहीं हो। Like I will tell you, relevance of information and thereby its value tends to diminish over time. Okay, कम हो जाता है वो वैल्यू, वो इंफॉर्मेशन का। And there is a balance to be struck between the reliability of information and its cost. Okay, that is timeliness. And others, others में क्या क्या आता है? अदर्स में जैसे कि फ्रॉड आता है, सीनियर मैनेजमेंट जब फ्रॉड करता था, या कोल्यूजन एक प्लान्ड वे में फ्रॉड करता था, फिर रिलेटेड पार्टी के साथ बहुत सारा ट्रांजैक्शन करता है तब। Okay, and the occurrence of non compliance, law को कंप्लायंसेस प्रॉपरली फुलफिल किया है कि नहीं, रेगुलेशन फुलफिल है कि नहीं। Okay, and last one future events, ऐसा ऐसा बहुत सारा फ्यूचर इवेंट्स जो गोइंग कंसर्न को सीज करता है। Okay, that will also leads to inherent limitations in an audit. Okay, now इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट है, let's see what is that concept. Okay, so investigation and audit, इन दोनों का डिफरेंस क्या है। Okay, investigation is a critical examination of the accounts with a special purpose. एक पर्पस रहता है इन्वेस्टिगेशन करते हुए, ऑलरेडी एक पर्पस दिया रहता है इन्वेस्टिगेटर्स को। ओके, वो लोग क्या करते हैं, कभी भी क्रिटिकल एग्जामिनेशन, कभी भी उनके पास एक क्वेश्चनिंग माइंड होता है। ओके, हर एक चीज़ वो लोग रॉन्ग डूइंग के हिसाब से देखते हैं। ओके, नाउ Audit में क्या होता है, Audit में ऐसा नहीं होता। Audit is never started with a preconceived notion, okay, about state of affairs, about wrongdoing, about some wrong having been committed. Okay, audit में ऐसा कुछ नहीं होता। Okay, the auditor seeks to report what he finds in normal course of examination of accounts. Okay, auditor normally अपना काम करता रहता है एंड उसके दौरान कुछ ऐसा उनको मिला कि कुछ फ्रॉड हो रहा है, तभी वो जाके वो रिपोर्ट कर देते हैं। दैट्स इट। ये था Audit और इन्वेस्टिगेशन के बीच का डिफरेंस का concept. Okay, now let's move on to other concept, relationship of auditing with other disciplines. Okay, auditing and other discipline, other areas कैसा रिलेटेड है। सबसे main auditing and accounting. Auditing and accounting कभी भी रिलेटेड है, क्यों? क्योंकि अकाउंटिंग से ही फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बनता है। So it's very much related to each other. Auditing and law, law means companies act, banking act, ये सब हमें मालूम पड़ना होना चाहिए, ऑडिटर को मालूम होना चाहिए वाइल और before doing an audit. Likewise auditing and economics, एक ऑडिटर को macro economics, micro economics of a particular industry मालूम होना चाहिए जिस इंडस्ट्री में वो कंपनी काम करता है। Auditing and behavioral science, as uh, as uh, financial information is uh, made by a human, so auditing and behavioral science is very much related to each other. Likewise auditing में बहुत सारा एरर, वैल्यूएशन ये सब ढूंढने के लिए हम लोग स्टैटिस्टिक्स एंड मैथमेटिक्स अप्लाई करते हैं। So auditing is related to statistics and mathematics also. Auditing and data processing, and likewise auditing and financial management. Financial management means fund flow ratio analysis, ये सब किया जा सकता है।
uh, with the help of financial information. So auditing and financial management is also very much related to each other. If that company is, uh, in the in the production, okay, in the, uh, is a factory like, uh, company, then even auditing and production is very much related to each other. Uh, production से cost system, cost कैसा चल रहा है, marketing कैसा है, distribution कैसा है, production कैसा हो रहा है, उसका भी हमें know how मिल जाता है। Okay, okay, now standard setting process. Okay, so standard setting process कैसे किया जाता है? स्टैंडर्ड्स मीन्स स्टैंडर्ड एक पर्टिकुलर वे, ओके, एक स्टैंडर्ड बनाया जाता है। कौन बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, let's see. Okay, so IAASB, international, it's international, okay, International Auditing and Assurance Standards Board, okay, ये किसने बना? IFAC ने बना, International Federation of Accountants, okay, means एक इंटरनेशनल अकाउंटेंट का एक बॉडी ऐसे समझो, okay, International Federation of Accountants ने International Auditing and Assurance Standards Board बनाया, ओके, ठीक है, वेरी मच क्लियर। IFAC के अंदर बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। इंडिया का, इंडिया का क्वालिफिकेशन, इंडिया का मेंबर बनने के लिए, मीन्स सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए, ऑडिटर बनने के लिए ICA के अंडर से काम, आ, काम किया जाता है। IFAC, IFAC, IFAC के अंदर I S, ICA काम करते हैं। ICA is a member of the IFAC, okay. Likewise बहुत सारा दूसरा नेशन के बहुत सारा, अ, इंस्टीट्यूट होता है IFAC के अंडर, ओके। तो ICA ने, ICI ने AASB बनाया, okay. AASB means Auditing and Assurance Standards Board, okay. उसमें स्टैंडर्ड्स बताते हैं कि कैसा Audit किया जाना चाहिए, okay, very much easy. Now role of AASB, okay, AASB क्या क्या बताता है, ओके, लेट्स सी। AASB हमें बताता है स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, ओके, ऐसे बताता है। SRE बताता है standards on review engagement, SAE बताता है standards on assurance engagement, and SRS भी बताता है, that is standards on related services. ये सब क्या है? Standards on auditing means historical financial information को Audit करते वक्त ये सब स्टैंडर्ड्स लगता है, उसको बोलते हैं standards on auditing, okay. Likewise historical financial information जब रिव्यू करते हैं, रिव्यू, तब स्टैंडर्ड्स ऑन रिव्यू एंगेजमेंट लागू लग जाता है, ओके, अप्लाई हो जाता है, okay. Likewise SAE, what is SAE? Apply in assurance engagement dealing with subject matters other than historical financial information. Other than in historical financial information से जो भी रिलेटेड जो होगा उधर standards on assurance engagement अप्लाई होता है। एंड रिलेटेड सर्विसेज जैसे कि कंपाइलेशन एंगेजमेंट, वहाँ S R S standards on related services apply हो जाता है। सो, इनका एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। ओके, दो तीन एग्जाम्पल्स दिया गया है, लेट्स सी। ओके, जैसे कि स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग में S A two thirty audit documentation है, S A five hundred audit evidence है। Okay, just an examples. Okay, standards on review engagement में S R E two thousand four hundred बोलते हैं engagement to review historical financial statement. S R E two thousand four ten बोलते हैं review of interim financial information perform by the independent auditor of the entity. Okay, likewise standards on related services, standards on related services में एस आर एस 4400 क्या बोलते हैं, agreed, uh, perform agreed upon procedure regarding financial information. S R S 4410 बोलते हैं compilation engagements. Okay, so likewise ये सब एग्जांपल्स है, you don't have to mug up everything, you know, you don't have to need to know the concept. ये स्टैंडर्ड्स ये होता है। Okay, it happens. Okay, it is made. Okay, so no need to study examples also, it's just for your, it's just for, uh, to understand. Okay, now इसके अंदर दो तीन अच्छा अच्छा concepts है, let's study that. Okay, so audit और रिव्यू के बीच का डिफरेंस क्या है? Audit बस एक ही सिंपल डिफरेंस है, एक वर्ड का डिफरेंस है। Audit एक रीजनेबल अश्योरेंस देता है और रिव्यू क्या है, लिमिटेड अश्योरेंस देता है। Okay, audit at least reasonable assurance दे देता है, बट रिव्यू क्या है, limited, it's very much limited. Okay, so review limited assurance देता है। ओके, ये था Audit और रिव्यू का बीच का difference. Okay, now historical financial information और प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के बीच का डिफरेंस क्या, let's see that. The former means the historical financial information. The former relates to information expressed in financial terms of an entity about economic events, condition or circumstances occurring in the past period. जो जो past में हुआ है उससे रिलेटेड हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बना जाता है। लाइकवाइज प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में कैसे बनता है, related to future events. Okay, very easy. Let's move ahead. So the next concept is compliance with documents issued by institute. Institute दो documents, uh, compliant, compliant करने बोलते हैं, means, uh, apply करने बोलते हैं, guidance notes and statements. So let's see what are the difference between both of them. Okay, statement क्या है? Okay, the statement have been issued with a view to securing compliance by members on matters which in the opinion of the council, council को लगता है कि critical है, okay, to for the proper discharge of their function. एक proper function करने के लिए मेंबर्स को फंक्शन करने के लिए काउंसिल को ऐसा ऐसा मैटर्स ऐसा लगता है कि जो क्रिटिकल है वो सब स्टेटमेंट्स में डाल देते हैं। Okay, statements therefore becomes mandatory in nature. Okay, guidance note क्या है? गाइडेंस नोट मीन्स जब, अ, इंस्टीट्यूट का कुछ मेंबर्स को गाइड करना होता है, असिस्ट करना पड़ता है, ओके, प्रोफेशनल वर्क कैसा करना होता है, वो सब गाइडेंस नोट में डाला जाता है। And that guidance notes are recommendatory in nature. It is recommended that you have to, uh, apply और go in a way as, uh, as, uh, notified in guidance notes. Okay, now going to other concept, qualities of an auditor. Auditor के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज होना चाहिए, let's see that. The qualities required according to Dixie. Dixie क्या बोलता है? Tact means tactics, caution means precaution होना चाहिए, firmness, good temperament, integrity, discretion, industry know how, judgement, patience, clear headedness and reliable होना चाहिए। इतना क्वालिटीज होना चाहिए according to Dixie. Okay, now Lord Justice Lindley क्या बोलता है? लॉर्ड जस्टिस लिंडली बोलता है कि auditor must be honest, honest and that is he must not certify what he does not believe to be true and must take reasonable care and skill before he believes that what he certifies is true. मतलब क्या है, ही, वो बोलता है कि ऑडिटर हॉनेस्ट होना चाहिए, प्लस जो उसको लग रहा है कि ये प्रॉपर है या ये सच है, ओके, जो बिलीव कर रहा है, तो वो सर्टिफाई ऐसे ही नहीं करने का, उसका साथ वो जो जो बिलीव कर रहा है उसको एक रीजनेबल एश्योरेंस भी होना चाहिए। ओके, और जो वो बिलीव नहीं करता, जो उसको जो सच नहीं मानता, उसको कभी भी सर्टिफाई नहीं करना चाहिए। ठीक है, that was the qualities of auditors. Okay, now elements of a system of quality control. Okay, इतना सारा एलिमेंट्स होना चाहिए एक सिस्टम को एक क्वालिटी वे में कंट्रोल करने के लिए। Okay, okay, one by one we will study in detail. Okay, so first one, leadership responsibilities for quality on audit. Okay, leadership responsibility, leadership का क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, ओके, कहाँ दिया जाएगा वो इसमें पड़ेगा। तो ऐसे 220 बोला जाता है quality control for an audit of financial statement. उसमें बोलते हैं कि दी एंगेजमेंट पार्टनर, Engagement partner कौन होता है, we will study. Okay, the engagement partner shall take responsibility for the overall quality on each audit, okay, engagement to which the to which that partner is assigned. Okay, I will tell you who, who are engagement partner. Engagement partner means एक सीए फर्म होता है, उसमें बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं, मीन्स बहुत सारे ऑडिटर्स होते हैं, बहुत सारे चार्टेड अकाउंटेंट होते हैं। ओके, उसमें से शायद एक जन होगा जो एक पर्टिकुलर क्लाइंट को के साथ एंगेज किया जाएगा with their team. Okay, so वो पर्टिकुलर पार्टनर जो एंगेज करते हैं उसको बोलते हैं engagement partner, and the team which they are assign that it is called as engagement team. Okay, उनके अंदर जो भी स्टाफ हो गए उसको एंगेजमेंट टीम बोला जाएगा। सो, वही यहाँ पर लिखे एंगेजमेंट पार्टनर का मतलब क्या है। Engagement partner refers to the partner और other person in the firm who is responsible for the audit engagement and its performance and for the auditor's report that is issued on behalf of the firm and who where required has the appropriate authority from a professional legal or regulatory body. Okay. Second, ethical requirements relating to an audit of financial statement. Okay, ethically क्या क्या requirements होता है during audit. Integrity होना चाहिए. Integrity means straightforwardness and honest होना चाहिए. Okay, objectivity होना चाहिए. जो जो object objective बताया गया Audit में वो सब वो auditor without any bias, without any conflict of interest, without any undue influence fulfil करना चाहिए। Professional competence and due care. Okay, professional competence means know how होना चाहिए। वो जो जिस भी कंपनी का वो Audit करने वाला है उसका एरिया ऑफ नॉलेज उनको वो ऑडिटर को मालूम होना चाहिए। Plus due care means due diligence लेना चाहिए। ओके, कॉन्फिडेंशियलिटी, जो जो इन्फॉर्मेशन मैनेजमेंट या दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस बताएगा ऑडिटर को वो कॉन्फिडेंशियलिटी कॉन्फिडेंस के साथ रखना चाहिए, वो थर्ड पार्टी को या किसी और को नहीं बताना चाहिए। ओके, एक ऑडिटर एक कॉन्फिडेंस, ओके, एक auditor. And the last one is professional behaviour. Okay, एक ऑडिटर को कभी भी प्रोफेशनल बिहेवियर मेंटेन करना चाहिए। Okay okay, the auditor should be independent. Auditor कभी भी इंडिपेंडेंट होना चाहिए। ओके, इंडिपेंडेंट होना चाहिए। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है? Independent means independence of mind plus independence in appearance. Okay, दोनों। Okay, SQC 1 sets out the responsibility. SQC 1 किसको बोलते हैं? Sets out the responsibility of the firm for establishing policies and procedure regarding compliance with relevant ethical requirement. ये SQC 1 बोलते हैं। SA 220 किसको बोलते हैं? एंगेजमेंट पार्टनर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है क्या? With respect to relevant ethical requirements. Okay, very easy. Now independence of auditor.
Okay, independence of auditor. Independence means independence of mind and independence in appearance. Okay, already studied. Okay, what is independence of mind? Independence of mind means जहाँ वो इंटीग्रिटी के साथ, ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिविटी के साथ and plus professional scepticism. The professional scepticism means questioning mind के साथ वो काम कर सकते हैं, काम कर सकता है। Okay, without any influence. Okay, that is called independence of mind. Independence in appearance, appearance means third party को भी लगना चाहिए कि ऑडिटर के पास integrity, objectivity and professional scepticism without any compromise कर रहा है audit. Okay, likewise independence of the auditor has not only to exist in fact but also appear to so exist to all reasonable person. जो जो रीजनेबल पर्सन है उनको भी लगना चाहिए कि ये ऑडिटर इंडिपेंडेंट है, ठीक है, तब जाके एक ऑडिटर इंडिपेंडेंट माना जाएगा। Okay, very easy. इंडिपेंडेंस के अगेंस्ट थ्रेट्स बहुत सारे होते हैं। Self interest threat. Okay, what is self interest threat? Self interest threat means खुद का रिलेटेड इंटरेस्ट वो कंपनी के साथ है, जैसे कि फीस ज़्यादा लेना वो कंपनी का, ओके, या फिर ऑलरेडी उन वो कंपनी से कुछ प्रोडक्ट्स या सर्विसेज ले चुके हैं या वो बिजनेस रिलेटेड है, तो ये सब आ जाता है सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट में। Okay, self review threat. Self review threat means वो ऑलरेडी वो कंपनी में काम करता था, वो ऑडिटर ऑलरेडी काम, एक्स एम्प्लॉय था, ओके, तभी अभी या वो एक डायरेक्टर था, ओके, सो नाउ उसके ऊपर सेल्फ रिव्यू थ्रेट आ जाएगा। एडवोकेसी थ्रेट, एडवोकेसी थ्रेट में वो ऑडिटर वो कंपनी को, जो कंपनी का Audit करने वाला वो, वो कंपनी का एडवोकेट करता था, मीन्स प्रमोट करता था। Okay, okay, so that will become an advocacy threat to him. Likewise familiarity threat, familiarity threat means वो कंपनी को पहले जानता नहीं था, कोई थ्रेट भी कुछ नहीं था, लेकिन जैसे जैसे काम करते गया वो फेमिलियर होते गया, एक साल Audit किया, दूसरा साल Audit किया, तब उसको अभी फेमिलियरिटी थ्रेट्स हो, हो सकता है। Okay, an auditor can, uh, like can have the situation of familiarity threat. Okay, and the last one is intimidation threat. Intimidation threat means actually में थ्रेट देना, कंपनी को थ्रेट देना। Okay, threaten with litigation, law, law लेकर वो लोग थ्रेट करना या फिर फीस को कम करना, ये सब इंटिमिडेशन थ्रेट में आ जाता है। Okay, very easy. Okay, now safeguards to independence. अभी ये सब थ्रेट्स था, उसको सेफगार्ड कैसे करेंगे? फर्स्ट स्टेप है कि कभी भी इंडिपेंडेंट होना सबसे मेजर है। Always be and appears to be independent. Okay, one.
Second, integrity, objectivity and professional scepticism कभी भी रखना। Okay, third, before taking on any work, कभी भी Audit लेने से पहले consider whether it involves threats to his, पहले चेक कर लेना कि इंडिपेंडेंस है कि नहीं है exactly. Okay, okay, when such threat exist the auditor should either desist from, मतलब कुछ थ्रेट आ रहा है बीच में तो सबसे पहले देख लेना सेफ गार्ड लगा के कि वो थ्रेट जा रहा है, एलिमिनेट हो, एलिमिनेट हो रहा है कि नहीं। इवन सेफ गार्ड लगाने के बाद भी एलिमिनेट नहीं हो रहा है तो वो एक्सेप्ट, वो काम एक्सेप्ट नहीं करना है, वो Audit एंगेजमेंट एक्सेप्ट नहीं करने का। Okay, very easy. Now professional skepticism. What is professional skepticism? Professional skepticism means questioning mind. That's it. Okay, let's see. Professional skepticism re- refers to an attitude that include a questioning mind, being alert to conditions which may indicate possible misstatement due to error or fraud, and a critical assessment of audit evidence. Okay, उसको बोलते हैं what? Professional skepticism. Okay, means a questioning mind होना चाहिए कभी भी काम करते वक्त। Okay, now acceptance and continuance of client relationships and audit engagement. Okay, so let's see क्या बोलते हैं। SQC 1 requires the firm to obtain information before. SQC 1 बोलते हैं कि कुछ information चाहिए, क्या क्या चाहिए? The integrity of the principal owners, key management and those charged with governance of the entity. Okay, integrity, okay, सबका means integrity means straightforwardness and honesty. Okay, whether the engagement team, अभी जो engagement team बना है स्टाफ सब कैपेबल है कि नहीं, वो Audit करने से पहले चेक करने का। ओके, प्लस टाइम कितना लगेगा, रिसोर्सेज कितना होगा, वो सब चेक कर लेंगे। Okay, whether the firm and the engagement team can comply with relevant, वो एंगेजमेंट टीम या जो फर्म है वो एथिकल रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर पाएंगे कि नहीं, वो भी बता देने का। And the last one is significant matters that have arisen during the current or previous audit engagement and their implication for continuing the relationship. इसका मतलब क्या है, पिछले बार Audit करते वक्त कुछ मैटर्स ऐसा एरर्स हुआ जहाँ Audit करना मुश्किल पड़ गया। ओके, तभी उन्होंने क्या क्या एक्शंस किया, ओके, या वही सिचुएशन वापस ऑकर होगा तो क्या करेंगे, they have to know. Okay, now human resources. Okay, human resources में रिक्रूटमेंट, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन कैपेबल है कि नहीं, कॉम्पिटेंट है कि नहीं, मीन्स नो how है कि नहीं, ओके, ये सब पता चलता है। अब ये सब इश्यू लिख के क्या क्या होगा, व्हाट इज द बेनिफिट, इससे पता चलेगा कि कितना नंबर ऑफ इंडिविजुअल चाहिए वो फर्म एंगेजमेंट में, ओके, ऑन कैसा इंडिविजुअल चाहिए, ओके, कितना कैपेबल इंडिविजुअल चाहिए वो फर्म एंगेजमेंट में, वो ये सब इशू एड्रेस करने से पता चल जाएगा। Okay, Engagement performance. Okay, now another concept, the firm should establish policies and procedures designed to provide it with reasonable assurance that engagements are performed in accordance with professional standards and regulatory and legal requirements, and that the firm or the engagement partner issues reports that are appropriate in the nature. Engagement performance करने से पहले पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बना देना कि कैसा वो लोग Audit करने वाला है with, with the standards, with the regulation, with the legal requirements, with compliances, okay, ये सब with ethical. Last, um, another concept that is monitoring. Okay, what is monitoring? Monitoring means policies और प्रोसीजर बना तो लिया, उसके हिसाब से काम चल रहा है कि नहीं, उसको बोलते हैं monitoring. Okay, the policy and procedure relating to the system of quality control are relevant, वो रेलेवेंट है कि नहीं एक्चुअली में जो पॉलिसीज या प्रोसीजर बनाया एडिक्वेट है कि नहीं। एंड लास्ट है कि monitor means operating effectively, operate कर रहा है कि नहीं। Okay, that is considered as monitoring. Okay, pre conditions for an audit. Okay, as per S A 210, agreeing the terms of audit, audit engagement agree करने से पहले क्या-क्या प्री कंडीशंस होता है Audit में, let's see. The use by, सबसे पहले चेक करने का कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क जो बना है, जो Audit क्लाइंट जो बनाया है वो एक्सेप्टेबल है कि नहीं, ओके, इस टाइम में वो देखने का। सेकंड, मैनेजमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना, प्रिपेयर करना। And the last one is the agreement of management to the premise, to the premise में to the condition on which an audit is conducted. Audit कैसा कंडक्ट करने वाला है वो मैनेजमेंट एग्री करना चाहिए, फिर जाके audit, you can start the audit, okay, as an auditor. Okay, now agreement on audit engagement terms. Okay, audit engagement terms related agreements क्या क्या है। The audit engagement letter कौन भेजता है, किसको भेजता है, is sent by the auditor to his client. Okay, partnership में और एंगेजमेंट लेटर भेजते हैं नहीं, ओके, तो उसमें क्या भेजते हैं, उसमें होता है पार्टनरशिप डीड होता है। Okay, partnership deed. Okay, now recurring audits. Okay, so auditor shall assess, जब Audit एक ही कंपनी का बार बार करते हैं तब क्या करना चाहिए। Okay, so the auditor shall assess whether circumstances require the terms of audit engagement to be revised. Okay, एक बार Audit किया, दूसरा बार Audit किया, थर्ड बार Audit करने से पहले सोच रहे कि कुछ रिवाइज करना है कि नहीं, Audit engagement already audit engagement बन चुका है ना। ओके, सो कुछ चेंज करना तभी जाकर Audit एंगेजमेंट नया कर देने, वरना नहीं। Okay, whether there is a need to remind the entity of the existing terms of the audit engagement. शायद ऐसा हो सकता है जो मैनेजमेंट है वो शायद भूल, भूल जाए कि क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशंस था, तो वापस से एक Audit एंगेजमेंट लेटर बना देना, no issue. Okay, the auditor may decide not to send a new audit engagement letter और other written agreement each period. Okay, नहीं बनाएगा तो भी चलेगा if, uh, the audit engagement letter same ही है तो। Okay, however the following factors may make it appropriate to revise the terms of the audit engagement और to remind the entity. But ये सब कंडीशन में अभी जो बोलने वाला वो सब कंडीशन में Audit एंगेजमेंट लेटर नया बनाना या रिवाइज करना पड़ेगा। ओके, कब? जब कोई स्पेशल टर्म्स लाया गया तब। ओके, जब एंटिटी मिसअंडरस्टैंड कर रहे तब। ओके, कुछ चेंज हुआ सीनियर मैनेजमेंट में तब, चेंज इन ओनरशिप हुआ तब, a significant change in the nature और size of the entity's business तब, चेंज इन लीगल और reg-, regulatory requirements and framework change हुआ तभी, एंड the requ-, uh, reporting requirements जब चेंज होता है तब हमें नया एंगेजमेंट लेटर बनाना पड़ता है। Okay, now limitations on scope prior to audit engagement. Okay, scope related कुछ लिमिटेशंस हो जाए तब क्या करने का। ओके, जब त-, मीन्स अब, अ, Audit एंगेजमेंट एक्सेप्ट करने से पहले तब क्या कर सकते हैं एक auditor. So if management और those charge with governance impose a limitation on the scope, the auditor shall not accept such limited engagement. तभी ऑडिटर को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए वो limited engagement. Okay, now acceptance of a change in engagement. Okay, acceptance of a change in engagement. Okay, जब एंगेजमेंट लेटर चेंज होगा, ओके, तब एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं, लेट्स सी। ओके, कब कब होगा, let's see. A request from the client, from the client means, uh, the company जो Audit करने वाला है, from the client for the auditor to change the engagement may result from. Okay, client बोल सकते हैं कि ये चेंज करना है, कब बोलेगा वो लोग, अ चेंज इन सर्कम, जब सर्कमस्टेंस चेंज होगा तब, a misunderstanding, uh, of nature of an audit. Okay, and the last is a restriction on the scope of the engagement. Okay, ये सब टाइम चेंज कर सकते हैं। ओके, Now the auditor should not agree to a change of engagement. Auditor नहीं करना चाहिए, एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए where there is no reasonable justification for doing so. Okay, कुछ रीजनेबल जस्टिफिकेशन नहीं है तो वो एंगेजमेंट चेंज नहीं, जो एंगेजमेंट लेटर है वो ही का वही होना चाहिए। ओके, चेंज नहीं करना चाहिए। ओके, बट, बट ऐसा नहीं है तो चेंज कर सकते हैं। Okay, if the auditor is unable to agree to a change of the terms of the enga-, audit engagement and is not permitted by the management to continue the original audit engagement, तो ऑडिटर क्या कर सकते हैं? ऑडिटर को चेंज नहीं करना है Audit एंगेजमेंट, बट मैनेजमेंट भी जो ओरिजिनल Audit एंगेजमेंट बनाया वो उसको एक्सेप्ट नहीं करे, तो ऑडिटर को क्या करना चाहिए? विड्रॉ करना चाहिए प्लस रिपोर्ट बनाकर देना चाहिए। ओके, वेरी इजी। सो ये था हमारा चैप्टर नंबर 1। Okay, nature, objective and scope of audit. So thank you.